वेल्कम यू ओल तू दी एससी क्रैकर्स। आज मैं आप से इन्डिया के एक इंडेक्स के बारे में डिसकुस करने जा रहे हूँ जो है ग्लूबल एनरजी ट्रांडिसन इंडेक्स 2020। इंडिया रैंक 74 पुजिशन ऑन ग्लूबल एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स और यह जो रिपोर्ट है वो 13 ओफ में 2020 को पब्लिस की गए थी और यह जो इंडेक्स है वो वर्ल्ड एकोनॉमिक फॉरं द्वारा पब्लिस की जाती है जिसका हैटकॉर्टर कॉलगनी स्विजर और यह फाउन किया गया था 1971 में करीबन 49 एर्ज एगो तो और भी कुछ मेजर रिपोर्ट है जो कि वर्ल्ड एकोनॉमिक फॉरं द्वारा जो है वो पब्लिस की जाती है तो पहला आपका हो गया ग्लोबल कॉम्पेटिटिवनेस रिपोर्ट जिसमें 2019 में इंडिया जो है व और एकुंद आइक बताती है कि कॉन सी कंट्री environmental sustainability को ध्यान में रखते हुए किस तरीके से energy को transition करती है from non-renewable to renewable energy तो यह जो index है वो basically किन चीजों पर जो है वो जादा focus करती है तो पहला तो आपका आगे security and access दूसरा आपका आगे environmental sustainability और third हो गया आपका economic growth and development अब हम लोग आगे देखेंगे कि इस index में जो है उसमें top three countries जो है वो कौन-कौन सी है तो पहला तो हो गया आपका Sweden जो की consecutively third time जो है वो first position पर बना हुआ है followed by Switzerland and third is Finland अगर बात की जाए इंडिया की तो इंडिया ने 2020 में पहले से बेटर परफॉर्म किया है जो की 74th position पर है जबकि 2019 में ये 76th position पर था तो ये जो improvement है वो 2015 से देखी जा रही है इस improvement is possible due to the government mandate renewable energy expansion programs गवर्मेंट के कुछ दो पाइदान वो पीछे है जो की 78th position पर है तो ये सारे जो information है मुझे लगा ये आपके लिए important है मैं अगली वीडियो में और न्यू और लेटिस्ट टॉपिक कर लिखे आऊंगी होप आपको ये पसंद पसंद आया हो आपको कैसा लगा ये वीडियो कमेंट करके जरूर बताएंगे थैंक्यू सो मच्छ